जब सारी हरी सब्जियां मुसलमान की हो जाएगी, हिंदू के हिस्से में बस टमाटर और गाजर आएंगे। अब ये समझ नहीं आता कि तरबूजा किसके हिस्से में जाएगा।
The Talks Club. Keep talking, keep learning.
ना अल्लाह बनाओ ना भगवान बनाओ, ना हिंदू बनाओ ना मुसलमान बनाओ, समझ सकूँ सभी के प्यार और आंसुओं की दास्तां, समझ सकूँ सभी के प्यार और आंसुओं की दास्तां, बना सको तो बस मुझे वही इंसान बनाओ। 14 फरवरी 2019, जिस वक्त हम लोग अपने घरों में निश्चित बैठे थे, उस समय बहुत दुखद सूचना मिली। पुलवामा की, अ, पुलवामा में एक ब्लास्ट हो गया था जिसमें हमारे बहुत सारे भाई शहीद हो गए। तो सबसे पहले उन्हीं को श्रद्धांजलि देना चाहूँगी और उन्हीं की जुबान में कुछ लाइन कहना चाहूँगी। ये सफ़र हमारी ज़िंदगी का आखिरी होगा सोचा ना था, मेरे महबूब के चूड़ियों की खनक अब भी मेरे कानों में है। ये सफ़र हमारी ज़िंदगी का आखिरी होगा सोचा ना था, मेरे महबूब की चूड़ियों की खनक अब भी मेरे कानों में है। मेरे बाबा के ज़िंदगी भर की कमाई में मेरे सिवा कुछ और ना था। असल में जो भारत को नुकसान हुआ वो शायद होना ना था। असल में जो भारत को नुकसान हुआ वो शायद होना ना था। It's Neha here, my topic is मज़हब नहीं सिखाता। हम लोग सब इंडिया में रहते हैं और इस देश की खासियत है कि यहाँ सभी धर्म के लोग, सभी मज़हब के लोग एक साथ रहते हैं और मैं इस पे गर्व भी करती हूँ। लेकिन लगता है हमारे इस देश को किसी की नज़र लग गई है। मज़हब के नाम पे इसका बंटवारा हो रहा है। तो इसी पे कुछ चंद लाइनें कहना चाहूँगी। मस्जिद तो हुई हासिल मान गवा बैठे हैं, मस्जिद तो हुई हासिल मान गवा बैठे हैं, मंदिर को पाया लड़कर पर भगवान गवा बैठे हैं, पूरी कायनात को जीता हमने पर इंसान गवा बैठे हैं। मजहब की लड़ाई में हम कितनों की जान गवा बैठे हैं। मजहब की बंटवारे पे कुछ चंद लाइनें हैं। मैंने पहले बहुत पहले नोटिस किया था कि फूल भी जो होते हैं ना, वो भी हिंदू और मुस्लिम होते हैं। गेंदे का फूल ऑलवेज मंदिर में चढ़ेगा एंड लिली का फूल मज़ार में। ये कभी एक्सचेंज नहीं होंगे। किसी ने इस पे खूब अच्छा कहा है, नफ़रतों का असर तो देखो, नफ़रतों का असर तो देखो, जानवरों का भी बंटवारा हो गया है। गाय हिंदू हो गई है और बकरा मुसलमान हो गया है।
ये पत्ते, पेड़ और शाखाएं भी परेशान हो गई। ये पेड़, पत्ते और शाखाएं भी परेशान हो जाएगी अगर परिंदे भी हिंदू और मुसलमान हो जाएं। सूखे मेवों को देख कर भी, सूखे मेवे को देख कर हैरान हो गए, ना जाने नारियल कब हिंदू और खजूर मुसलमान हो गए। जिस तरह जिस तरह धर्म मज़हब के नाम पर हम रंगों को भी बांट चुके हैं, हरा मुसलमान का है, लाल हिंदू का, तो वो दिन दूर नहीं जब सारी हरी सब्जियां मुसलमान की हो जाएगी, हिंदू के हिस्से में बस टमाटर और गाजर आएंगे। अब ये समझ नहीं आता कि तरबूजा किसके हिस्से में जाएगा। ऊपर वाले ने मुस्ल हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई नहीं बनाया, मज़हब के नाम पे बंटवारा इंसान ने खुद किया है। जहर घोल रहे हैं लोग मज़हब के नाम पे। शायद लोगों ने मज़हब को ठीक से जाना नहीं, क्योंकि मज़हब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना। मज़हब धर्म बस एक जीने का सलीका है। किसी को पूजा में सुकून आता है तो किसी को नमाज़ पढ़ने में। अशफाक बिस्मिल भगत सिंह के नारे भी हम लगाते हैं। हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई हम हैं सब, हम हैं भाई भाई, ये सभी को बतलाते हैं। फिर भी उस मज़हब के दंगे में हमारे ही भाई मारे जाते हैं। क्या हम आज़ादी का मूल भी समझ पाए हैं कि हम जब जब हमारा देश गुलाम था तो हम सब साथ थे। आज हमारा देश आज़ाद है तो बंटवारे, दंगे और फसाद के गुलाम हैं। भगवान ने मुझे सभी धर्मों की दोस्ती से नवाजा है। मेरी एक दोस्त है, अक्सर ईद उसके घर और होली वो मेरे साथ मनाया करती है। हम दोनों की दोस्ती इतनी गहरी है कि अक्सर वो हम दोनों को मतलब दोनों सगी बहनों से कम नहीं समझा करते लोग। लास्ट लाइन से अलविदा लेना चाहूँगी। तू मेरी गीता पढ़ ले, ला मैं तेरी कुरान पढ़ूँ। तू मेरी गीता पढ़ ले, ला मैं तेरी कुरान पढ़ लूँ। एक तरफ मंदिर की घंटी, एक तरफ होगी आजान। एक तरफ मंदिर की घंटी, एक तरफ होगी आजान। एक ही सुर में साथ कहें हम, ईद दीपावली सब मनाएंगे, ऐसा होगा हिंदुस्तान, ऐसा होगा हिंदुस्तान। क्योंकि मज़हब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना। हिंदी है हम, वतन हिंदुस्तान हमारा, वतन हिंदुस्तान हमारा। Thank you.